कि नमस्टा दोस्तों एक बार स्वावत है आपका crystal therapy के अंदर crystal healing के अंदर और आज हम सभी बात करणें जा रहे हैं benefit of crystal जो हमारे सब्टिक होते हैं जो हमारे stones होते हैं जो crystals होते हैं इसकी क्या के benefit होते हैं दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि ये टॉपिक कोई छोटा टॉपिक नहीं है बहुत बड़ा टॉपिक है फिर भी जितना पॉसिबल मुस्सिफ हो सकेगा सबसे आसान शब्दों में और जितनी नौलिज़ की आपको ज़रूर था को देने की ज़रूर पूशिश करूँगा दोस्तों क्रिस्तल के हजारों से लाखों फायदे हो सकते हैं जिनको शायद शब्दों में बताना मुश्किल है मगर फिर भी आपको कुछ शब्दों में मैं बताने ही पूशिश कर रहा हूं कि क्रिस्टल की क्या क्या फायदे होते हैं कैसे कैसा क्रिस्टल को मदद ले सकते हो दोस्तों क्रिस्टल का कोई भी फायदा लेने के लिए आपको क्रिस्टल को पर्चेस करना पड़ेगा क्रिस्टल को पर्चेस करके उसको शिर्द शक्तिशाली करना पड़ेगा और आपको कम फाइदा नहीं है अगर वो आपके घर में नहीं पड़ा या कहीं ऐसे इत्पोर्जे में पड़ा है जहां पता ही नहीं उसका क्या है तो क्रिस्टल का आपके पास होना जरूरी है और जैसा बैने पिछली वोड़ वीडियो में बताया आपको कि क्रिस्टल को गहते हैं कि यह जीवित पत्थर है उसमें भी जीवन है तो जब किसी चीज में जीवन होता है तो उसका आदर सत्कार करना उसको रिक्सपेट करना जरूरी होता है अगर आप उसको रिक्सपेट करोगे तब ही उसके प्रॉपर बेनिफिट आप अच्छे से ले पाएंगे अगर आप उसका निरादर करोगे उसका सही से उपयोग नहीं करोगे तो शायद किस्टल का 100% फायदा आप ना ले पाओ तो दोस्तों किस्टल्स आपको आपकी हेल्थ में सुधार करने में मदद करता है आपको किसी भी तरह का फिजिकल एशू हो, हेल्थ प्रॉल्लम हो चाहे आपकी बोड़मे कोई पेन हो, कोई समस्या हो चाहे आपको कोई बिमारी हो, परिशानी हो, टेंचन हो, स्ट्रस हो उसमें आप की स्टल्स की मदद से अपकी परिशानी को हील कर सकता है आप ठीक हो सकता हो दोस्तों आपका कोई mental issue हो दिमाग से जुड़ावा कोई डिप्रेशन हो, एंजाइटी हो, आप ज़्यादा नेडिव सोचते हो, आपका ध्यान नहीं लगता, आप पढ़ नहीं पाते हो, आपको चीज़े याद नहीं रहती है या कोई भी मेंटल प्रॉलम है, वहाँ आप दिस्टल का इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों, आपका कोई रिलेशन्शिप इशू हो, कोई परिस्टल इशू हो, कोई आपका घर परिवार में, संबंदों में, मिया, बीबी का, बाप, बेटे का, बच्चों का, बेहन, भाई का, किसी भी तरह का कोई ऐसा इशू हो, जो सौल नहीं हो रहा लोग आपको प्यार नहीं दे रहे, आप लोगों प्यार नहीं दे पा रहे, आपको बहुत हर्ट मिलते हैं, आपके बहुत ब्रेक अप होते हैं, आपको डिच करके चले जाते हैं, आपको परिशान करके चले जाते हैं, लोग आपको रूलाते हैं, या आप खुद बहुत आपको चीज़े बहुत जल्दी परिशान कर देती हैं, आपको लोगों की बातों का बहुत असर होता है, आप बहुत जल्दी बुरा मान जाते हो, आपके जो मूर है वो स्विंग होते रहते हैं, आप एमोशनली बहुत जल्दी लोगों से अटाच हो जाते हो, तो कोई भी ए बदद से आप spiritually high होते हो, आपको protection मिलती है, आपको safety मिलती है, आपको guidance मिलती है, जो लोग crystal use करते हैं, उनको पता है, कि crystals हमें guide करते हैं, कही बार हम अगर गलट decision ले रहे हो और गलट जगा बैठे हो, तो वहां से हमें उठाते हैं, हमें गलट लोगों से, गलट चीज़ों से crystal हमें दूर करते हैं, हमें safety protection प्रोवाइट करते हैं crystal, बिजनस में आपको financial issue है, आपको money management का issue है, आपके पैसे वापस नहीं आरें, लोग दें नहीं रहें, आपको पतानी चादा मुझे क्या करना चाहिए, कब करना चाहिए, जोब में परमोशन नहीं हो रही, आपका दोस्तों, आपकी psychic ability, जैसे में रावा, sexuality में मदद करते हैं तो आपकी psychic ability को भी enhance करते हैं, आपकी जो intuition power होती है, उसको भी आके बढ़ाते हैं, आपकी जो fear और phobia है, आपका किसी प्रकाहिवावावी डर है, आपकी phobia है, उसमें भी crystals की आप मदद ले सकते हैं, उसमें intuition power परदनी शुरू हो जाती है, crystals की मदद के से आपकी life में चारों तरफ positivity आनी शुरू हो जाती है, अगर आप धन से crystals के बारे में समझें, crystal को जाने और सही तरह से उसका उपयोग करें तो, दोस्तों crystal की मदद से हम अपने घर के पानी को heal कर सकते हैं, जिससे हमारे पूरे परिवार की सेखत ठीक होती है, इसके लगार दोस्तों crystal की ही मदद से आपका जो वास्तु दोश है जाए, वो आपकी घर का है, आफिस का है, फैक्टरी का है, जगा का है, वो भी सारे दोश खतम होने शुरूब हो जाते हैं, दोस्तों crystal की वासे आप physical, mental, emotional, spiritual, financial, हर तरह से आपको मदद मिलती है, सबसे आदम मदद मिलती है healing में, अगर आप रेकी जानते हैं, किसी भी तरह की healing में है, तो आपको अपनी healing के साथ crystals को जोड़ना जरूरी है, crystals को रेकी को जोडने से, कोई भी healing utility को जोड़ने से, वो healing की power multiply हो जाती है, result और अच्छे आने शुरू हो जाते हैं, और दोस्तों सबसे important की अगर आप healing की किसी field में है, आप किसी चीज़ को healing करते हैं, आप अपने परिवास पर दूसरों को healing करना चाहते हैं, तो यहाँ पर crystal आपको help करते हैं, protect करत हैं, ताकि दूसरों की problem आपके उपर ना आए किसी negative energy का influence, आपके उपर ना आए कोई negative energy, आपका बुरा ना करें, तो वहाँ crystal का इस्तमाल करना बहुत जरूरी है, दोस्तों, अगर आप crystal नहीं पहनते, crystal नहीं use करते, तो दूसरों की problem आपके उपर आसानी से आ सकती है, तो अपने लिए, अपने परिवार के लिए, दूसरों को मदद करने के लिए, तो हमारी आगे की वीडियो को आप जरूर देखें, और आप जरूर समझें, कि crystal को हम कब कब कहा कहा कैसे कैसे इस्तमाल करें, कों से crystal लें, और क्या से crystal की हम पहचान करें, कैसे में पता चलेंगी, असली crystal कोंट से हैं और हमें किस जगा से crystal लेने चाहिए और किस form में crystal लेने चाहिए दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारी वीडियो काप शेयर करें, comment करें like करें, हमें बताएं कि आपको क्या अच्छा लगा, अगर आपको कुछ अच्छा नहीं लगा, तो हमारी वीडियो के नीचे comment करें कि क्या आपको अच्छा नहीं लगा और क्या आप जाना चाहते हैं क्या आप सीखना चाहते हैं कहां आपको कमी लग रही है तो हम उन कम्यों को सुधारेंगे और जो आपकी जरूरत है वो आप तक पहुंचाएंगे दोस्तों क्रिस्टल का हमारे एक वरक्शॉप भी है पूरा जिसमें क्रिस्टल को एक टू जड़ बहुत अच्छे समझाते हैं और बहुत जगा बहुत से प्राक्टिकल क्रिस्टल के क्रिकल कर सकते हैं और जरू सब्सक्राइब करें और आपका कोई भी एड़ाइस सजेशन आदों में जरूर थे थैंक्यू दोस्तों कर दो कर दो कर दो कर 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 कर